Hey guys, what's up? Welcome to this my new video. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगो कि क्या रेलवे का एक्जाम लीक होने की संभावना है और किस तरीके से रेलवे एक्जाम कराएगा ये डीटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा. वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बोल दूँ. कि ये एक उन्नुस पेपर के द्वारा बताये गया है जो भी इसमें इंफॉरमेशन है वो एक उन्नुस पेपर के द्वारा दिए गई है. तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान से समझे कि इसमें बोला किया जा रहा है इसमें बोला जा रहा है कि लीग का सवाल ही नहीं होता रेलवे एक्जाम में सब को मिलेंगे अलग-लग कुष्टिन्स मलब हर एक कंडिडेट के अलग-लग प्रस्ट होंगे और रेलवे ने एक बहुत बड़ा कुष्टिन्स बैंक तयार किया हुआ है और वो कुष्टिन्स बैंक रेंडेमली हर कंडिडेट के जो रेश्टेशन नमबर होता है या फिर जो डोल नमबर होता है उसके हिसाब से वो आटोमेटिकली रेंडेमली चूज करेगा एक पैटन सम्मिट किया जाएगा सॉफ्टियर में कि इतने प्रस्ट एक कंडिडेट को मिलने चाहिए और इस प्रस्टिन को बनाने के लिए इस पेपर को बनाने के लिए कोई भी मैनुली काम नहीं, मैनुली नहीं होगा जिससे कि किसी भी आदमी का हस्त सेप इस एक्जाम कोईटन पेपर को बनाने में नहीं होगा और फिर लगबग धाई करोड के आसपार जो बच्चे केंडिडेट एक्जाम देंगे तो रेंडेमली एक पेपर सेट बनाने में किसी कभी योगदान नहीं होगा वो ऑटोमेटिकली सोफ्ट बनाएगा और ऑटोमेटिकली ही आपको एड़ टाइम शो करेगा और आपको उस टाइम पेपर स्वार्फ करना होगा अब इसमें लीक होने की सम्मावना पूर पहले तो नहीं है कि यह पहले लीक हो जाएगा तो यह तो एक अच्छी बात है चलो हम इसको पढ़ लेते हैं कि क्या इसमें बोला गया है इसमें लिखा गया है 20 नई दिली रेल्वे ने कहा है कि हाली में शुरू की गई 90,000 भरतियों की प्रक्रिया अगले साल मार्च तक पूरे होने की सम्मावना है देखो कई लोग बोल रहे हैं कि इसी महीने एक्जाम चलो होगा पर ऐसा नहीं है जो एक्जाम अगले साल मार्च तक खतम होगी तो सचो उसका एक्जाम कब होगा इसमें पहली लाइन में भूला है दूसरी लाइन में की 90,000 भरतियों की प्रक्रिया अगले साल मार्च तक पूरी होने की संभावना है रेलवे को अब तक इन पदों के लिए 3 करोड़ से अधिक आवेदन मिल चुके हैं लेकिन इन में से 2.37 यानि की लगबग धाई करोड़ के आशपा से अवेदन हैं जो वैद हैं और जो एक्जाम देंगे यह जानकारी देते वे रेलवे बोर्ड के चेर्में चेर्में जो हैं अमारे अश्वनी लोहानी ने बताया कि इस बार रेलवे परिक्षा के लिए इस तरह से इंतजाम करेगा कि पेपर लिक से बचेगा परिक्षा ऑनलाइन कराई जाएगी और इसके लिए एक बड़ा क्वेश्चन बैंक तयार किया जा रहा है इस तरह से बहती परिक्षा में बैठने वाले उमिद्वारों को कंप्यूटर के जरिये अलग अलग प्रशन पत्र मिलेंगे और इसी तरह से पहले से त रात्मिक और फाइनल के रूप में दो इस तरह प्रिक्षा हो इस पर अभी फाइनल पैसला नहीं आ सका है हो सकता है दोस्तों की आपको दो एक्जाम देना पड़े लेकिन इस पर अभी परस्ताव जारी नहीं हुआ है कि दो ही होगा जो पहले बोला गया है उसी पर हम खरेकर अग्जाम उर्नाइन होगा लीक होने कि संभावना नहीं है लेकिन इस निउस के अनुसार ऐसा भी नहीं है कि लीक नहीं होका क्यूकि जो लोगिन पासवर्ड और접ेशन नंबर दी जाता है क्या वो लोगिन पासवर्ड रिश्टेसयन नंबर बाहर किसी परसंड को देके बाहर से solve परा लिया जाए अभी भी बहुत सारे लूपोल हैं जो exam leak कर सकते हैं तो देखना पड़ेगा कि क्या होता है आशा करता हूं वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तो तो please like कर देना चैनल को subscribe जरूर करना और नीचे comment खुला हुआ है comment box में अपना message जरू छोड़न जो भी आपको कहना है जुद्वर्ति के लिए आपको देनी है और मेरा वीडियो के नीचे एक email ID होगा अगर किसी को personally कुछ बात करना है तो email पर वो मुझसे बात कर सकता है जाहिन दोस्तों